हेलो एवरीवन, तो अभी SEBI ने हाल ही में short selling के ऊपर कुछ सर्कुलर जारी किया है और मुझे काफ़ी सारे लोग कमेंट कर रहे हैं कि सर short selling बंद हो गया, अब हम लोग option selling नहीं कर पाएंगे क्या, short selling कौन कर सकता है कौन नहीं कर सकता, किसके लिए बैन हुआ, काफ़ी सारे मुझे कमेंट मैसेज आ रहे हैं। देखो तो सीधी सी बात है, इधर उधर की बातें हम ना करते हुए सीधे आते हैं फैक्ट पर जो SEBI ने खुद निकाला है। बहुत ज़्यादा इसमें कोई भी डाउट नहीं है। छोटी सी वीडियो में आपको पूरा का पूरा मैं समझा दूंगा कि आप क्या कर सकते हो क्या नहीं कर सकते हो। तो पहले चीज़ों को समझो। देखो सबसे पहला चीज़ ये है कि मैं आपको सबसे पहले बता दूं, आप लोग short selling होता क्या है थोड़ा सा वो समझ लो। Short selling वो होता है जैसे आपके पास कोई भी स्टॉक की डिलीवरी नहीं है, जैसे आपके कोई भी पोर्टफोलियो में स्टॉक्स नहीं है, आप उसको सेल कर दे रहे हो, जैसे होता है ना नेकेड सेल कर दिया आपने, तो इसको हम लोग बोलते हैं शॉर्ट सेल। शॉर्ट सेल क्यों? जो इस स्टॉक की आपके पास डिलीवरी नहीं है आपने उसको सेल कर दिया, या फिर जो भी स्टॉक आपने पहले से ब्रोकर में बाई नहीं किया है, बिना बाई किए हुए ही आप सेल कर दे रहे हो, इसी को बोलते हैं short selling, ठीक है। और आपकी जानकारी के लिए बता दूं, इसमें ऐसा पहली बात कुछ भी नहीं है। और साथ लास्ट में मैं option selling के लिए भी बताऊंगा, एफ एन ओ पे क्या सर्कुलर है। पहले चीज़ों को समझो। Short selling ban है। बैन मतलब क्या है कि अगर आप जैसे मान लो कि आपके ब्रोकर में आपने आज से पहले कभी एस बी आई को बाई नहीं किया, ठीक है, एग्जाम्पल मैं बता रहा हूँ, लेकिन आपने क्या किया, अपने ब्रोकर में एस बी आई एन को सर्च किया और कर दिया सेल, बटन दबा के सेल कर दिया, तो आप इसको सेल कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन अगर वही बात आप करोगे डिलीवरी की, ठीक है, डिलीवरी की, तो आप कैरी फॉरवर्ड नहीं कर सकते। मतलब कोई भी स्टॉक्स आप सोचोगे कि आज मैं सेल कर दूं, कल परसों बाई कर लूँगा, ऐसा आप नहीं कर सकते हो। इसको करने के लिए आपको फ्यूचर इसका सेल करना पड़ेगा या फिर इसका कॉल या पुट आपको काम करना पड़ेगा, ठीक है। ये पहले का नियम था। अब क्या हुआ है आइए मैं समझाता हूँ आपको पूरा डिटेल में। यही पूरा का पूरा फ्रेमवर्क आपके सामने बना हुआ है। ये सारी चीज़ें हैं, देखो यहाँ पर है, सारी चीज़ें पढ़ सकते हो आप भी, लेकिन मैं मेजर मेजर पॉइंट उठाता हूँ जिसकी हमें ज़रूरत है, फालतू का चीज़ हम नहीं पढ़ते हैं। यहाँ पर देखो साफ साफ क्या क्या लिखा है। Short selling shall be defined as selling a stock which the seller does not own at time of trade. जो मैंने अभी आपको ऊपर बताया कि आपके ब्रोकर में, आपके डिलीवरी में, आपके पोजीशन में कोई भी स्टॉक्स आपने पहले बाई नहीं खरीदा, बाई नहीं किया हुआ, पहले इसको बेच दिया, तो उसको बोलते हैं short selling, ठीक है। सेकंड क्लॉज देखिए, all classes of investor, retail and institutional investor shall be permitted to short sell. मतलब ये किसी को रोक नहीं रहा है, आप रिटेलर हो, इंस्टीट्यूशन हो, सब लोग आप short selling कर सकते हो यहाँ पर। लेकिन इसके अलावा क्या क्या है वो भी पढ़ना बहुत ज़्यादा जरूरी है। हम पूरी खबर पढ़ेंगे इसी का सर्कुलर। ये देखो नेकेड, अब ये क्या है यहाँ पर समझो, naked short selling shall not be permitted in the Indian securities market and accordingly investor would be required to mandatory honour their obligation of delivering, ठीक है। नेकेड short selling यहाँ पर परमिटेड नहीं है। नेकेड तो पहले भी नहीं था, नेकेड तो आप कोई भी पोजीशन की स्टॉक भाई डिलीवरी में नहीं सेल कर सकते, intraday में कर सकते थे, अब डिलीवरी में नहीं कर सकते थे, ठीक है। ये नेकेड के लिए मना कर रहा है। किसके लिए मना कर रहा है थोड़ा सा उसको भी समझते हैं हम। ये देखो यहाँ पर आ जाओ, थोड़ा सा नीचे आ जाओ। यहाँ पर मेन जो टारगेट किया गया ना, मैंने जो भी पढ़ा है, मेन टारगेट किया गया है इंस्टीट्यूशनल को। No institutional investor shall be allowed to the day trading. Institutional जो इन्वेस्टर है उनको डे ट्रेडिंग मतलब intraday trading अलाउड नहीं है। Square of their transaction intraday, ये देख सकते हो आप, ये पूरा का पूरा यहाँ पर है। इसमें कोई भी ऐसा कुछ कंडीशन नहीं है जिससे हम लोग रिटेलर के लिए, क्योंकि यहाँ पर देखो साफ साफ इंस्टीट्यूशनल को टारगेट किया गया है। ठीक है, आई होप आप मेरी बातों को समझ पा रहे होंगे। अभी हम यहाँ और समझ समझाने का ट्राई करते हैं आपको। और ये जो क्लॉज है यहाँ पर आप देख सकते हो पाँचों नंबर का, the stock exchange shall frame necessary uniform return provision and take appropriate action against the broker for failure. ये ब्रोकर को टारगेट करके बोला गया है, इसमें भी आपका कहीं ना कहीं कोई उतना ज़्यादा आपको इफेक्ट देखने को नहीं मिलेगा। यहाँ पर देखो, a scheme for security lending borrowing shall not be place provided necessary imports to short sell. मतलब कुल मिलाकर के कहीं ना कहीं इनके कहने का मतलब है इंस्टीट्यूशनल जो लोग हैवी अकाउंट में short selling करते थे, किसी शेयर को धड़ाम से गिरा दिया, पहले ही पोजीशन बना दिया, जो लोग बहुत सारे लोग करते थे, क्या करते थे, पहले वो शॉर्ट सेल करते थे हैवी अमाउंट में, उसके बाद कोई न्यूज़ पब्लिश कर दी। जैसे हिंडनबर्ग, हिंडनबर्ग के केस में क्या हुआ, उन्होंने पहले short selling कर दी, फिर रिपोर्ट निकाल दिया, इससे स्टॉक अडानी का बहुत ज़्यादा गिर गया और हिंडनबर्ग कंपनी को बहुत ही मोटा फायदा हुआ है। अब यहाँ पर देखो, अब बहुत सारे लोग बोल रहे हैं Option selling ban है क्या। मैं देखो सीधे मुद्दे पर आता हूँ, पूरा न्यूज़ पढ़ना है तो अब यहाँ पर आना, सब पढ़ लेना डिटेल में, ठीक है। हम करते हैं Option selling, क्या आप नहीं कर सकते और क्या कर सकते हो, क्या डेली यूजेस में आपको अंतर आएगा वो मैं बताने ट्राई करता हूँ। सात नंबर क्लॉज बहुत इंपॉर्टेंट है, the securities traded in F N O segment shall be eligible for short selling. इसका मतलब क्या है बताया आपको, जो भी एफ एन ओ का स्टॉक्स है उसमें आप short selling कर सकते हो। एफ एन ओ के स्टॉक में से अडानी भी है, एस बी आई एन है, H D F C bank है, टाटा है, मतलब काफ़ी सारी चीज़ें आपको एफ एन ओ सेगमेंट में मिल जाएंगे, ठीक है। यहाँ पर साफ साफ लिखा हुआ है। और SEBI may review the list of stocks, मतलब SEBI का बोलना यह है कि वो समय के साथ एफ एन ओ स्टॉक्स को रिव्यू कर देगा, चेंज कर देगा, वो उसकी जिम्मेदारी है, उसमें अपना कोई रोल नहीं है। सीधी सी बात समझो, जो हम लोगों को डेली हम लोग रियल लाइफ में Option selling करते हैं, कॉल पुट करते हैं, उसमें कोई भी इम्पैक्ट देखने को नहीं मिलेगा। सीधा सा फंडा, क्योंकि कहीं भी एफ एन ओ का कॉल पुट का इन्होंने नाम नहीं लिया हुआ है, ठीक है, कि उसमें आप short selling नहीं कर सकते। तो आप लोग का ये डाउट क्लियर कर दूं मैं, आप लोग एज इट इज जैसे था ऐसे आप कर सकते हो। और हम लोग इंडिया में कितने लोग हैं, मोस्टली लोग तो इंडेक्स में करते हैं, तो कोई खास इंपैक्ट मेरे हिसाब से तो नहीं देखने को मिलेगा यहाँ पर, ठीक है। और सेकेंड थिंग ये भी रही, अब यहाँ पर देखो the, the institution investor shall disclose, देख रहे हो, disclose upfront at the time of placement of order. मतलब ऑर्डर अगर कोई बड़ा Trader जो है, खास तौर पर म्यूचुअल फंड वाले और जो जो एफ I I D I बोलते हैं आप लोग, वो अगर कोई भी बहुत बड़ा short selling पोजीशन बना रहा है तो वो ऑर्डर लेते समय ही भाई साहब डिस्क्लोज करेगा। इससे भी बहुत ज़्यादा बेनिफिट है, मैं आपको बता रहा हूँ क्या होगा।
और उसके बाद देखो the broker shall be mandated to collect the detail and scrip wise short sell. मतलब यहाँ पर क्या है कि ब्रोकर को भी लपेटा लपेटा जा रहा है कि भाई तुम्हारी भी जिम्मेदारी है, तुम भी बताओ। ये कुल मिलाकर के SEBI का ये जो भी सर्कुलर आया है उससे ये रिटेल इन्वेस्टर को फ़ायदा ही है, कोई घाटा मेरे हिसाब से नहीं होने वाला है। क्यों? क्योंकि देखो बहुत सारे लोग short selling करते थे, अब आप लोगों के सामने डेटा, रियल डेटा समझ में आ जाएगा। अगर ये, अगर आप कोई नॉर्मल इंसान इसको देख सकता है, मुझे नहीं पता है कि वो कहाँ डिस्क्लोज करेंगे, वो भी थोड़े दिन बाद क्लियर हो जाएगा। अगर आपको डेटा पता चल जा रहा है, अगर आपको पता चला कि एफ आई आई किसी स्टॉक पे बहुत ज़्यादा बेरिश है, तो आपको भी आइडिया लग जाएगा कि ओवरव्यू उस स्टॉक्स में अभी इन्वेस्टिंग करना है कि नहीं करना है, रुकना है कि नहीं रुकना है। काफ़ी सारी चीज़ आप डिसीजन ले सकते हो, क्योंकि जब बहुत ज़्यादा मात्रा में सेलिंग होगी और सारा डेटा आपको दिखेगा कहीं ना कहीं पर, तब आपके लिए डिसीजन लेना थोड़ा ज़्यादा और ज़्यादा ईजी हो जाएगा और वो चीज़ें एक्यूरेट होगी। क्यों? क्योंकि ये रियल टाइम डेटा कहीं ना कहीं आपको देखने को मिला है। देख सकते हो द इंस्टीट्यूशन क्या बोल रहा है कि अप फ्रंट डिस्क्लोज करिए पहले ही ऑर्डर लेने समय, समझ रहे हो आप।
और साथ ही साथ देखो ये नौवां पॉइंट क्या है, नौवां पॉइंट बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ये देखो ये क्या बोल रहे हैं, the broker shall be mandated, समझ गए कि ब्रोकर को मैंडेटरी कर दे रहा है डेटा अपलोड करने के लिए। और यहाँ पर ध्यान से पढ़ोगे तो सबको समझ में आ जाएगा। ब्रोकर को मैंडेटरी कर दिया collect the details on scrip wise, मतलब आपको डिटेल पूरा चाहिए कि कौन से स्टॉक्स में पर्टिकुलर में short selling है, पोजीशन है। Collect data and upload it to the stock exchange में अपलोड करना पड़ेगा before the commencement of trading of the following trading day. मतलब लगभग ये बहुत ही ज़्यादा फास्ट अपलोड करने की बात कर रहे हैं लोग। और यहाँ पर आप देख भी सकते हो, यहाँ पर द ये देखो द सेम इनको अपना वेबसाइट पे भी करना पड़ेगा upload. The information of the public, देखो public on a weekly basis, मतलब आई थिंक ये वीकली बेसिस पर आप लोगों को भी डेटा ये देख सकते हो, ठीक है। The frequency of such disclosure may be reviewed from time to time, मतलब कुल मिला करके जो आप लोग नॉर्मल ट्रेडिंग कर रहे हो उसमें कोई ज़्यादा मेरे को मेरे हिसाब से कोई इफेक्ट देखने को नहीं मिलेगा। एफ एन ओ में काम कर सकते हो, short selling, कॉल बेचो पुट बेचो, कोई मतलब नहीं है, ठीक है। यहाँ पर ये नियम ध्यान रखा गया है कि ताकि निवेशकों का नुकसान ना हो। बाकी सारी चीज़ें मेरे हिसाब से तो ठीक ही हैं। अगर आप लोग का और भी कुछ डाउट हो तो कमेंट कर देना, मैं उसमें जवाब दे दूंगा।